Hello everyone, welcome to unacademy. एक बहुत अच्छी job opportunity आई हुई है जो कि एक मिनी रत्ना कैटेगरी पीएसयू की तरफ से आया हुआ है, that is MSTC. MSTC that means metal scrap trade corporation limited की तरफ से ये job opportunity आई हुई है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट और ख़ास बात ये है कि कोई भी ब्रांच के स्टूडेंट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात ये कि इसके लिए एक अलग से एग्ज़ाम प्लान किया गया है, मतलब ये GATE के थ्रू नहीं है। तो अगर ये दोनों के लिए आप इंटरेस्टेड हैं और आपको इंटरेस्ट आ रहा है तो इस पर्टिकुलर वीडियो के पूरे एंड तक देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में पूरी डिटेल पता चल जाए। और अगर आप इंटरेस्टेड है और एलिजिबिलिटी रखते हैं तो आप ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे देखिए इस एमएसटीसी के इस वेबसाइट में जो कि M S T C India dot co dot in में M S T C dash career के पोर्टल पे मैं गया तो मुझे यहाँ पे मिला एक एडवर्टाइजमेंट जिसमें लिखा हुआ है direct recruitment for the post of management trainee या फिर असिस्टेंट मैनेजर सिस्टम के रूप में आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे जो job opportunity आई है वो 2023 के लिए, ये डिटेल एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ है। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके लिए एडवर्टाइजमेंट जो है वो ओपन हो जाएगा और उस एडवर्टाइजमेंट में आप पूरी डिटेल, अपॉर्चुनिटी किस तरीके से आई है, क्या उसका डिटेल है, एज क्या है और किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, ये सारा कुछ आपको बताया जाएगा। तो मैं भी इस पीडीएफ के थ्रू आपको पूरी डिटेल बता देता हूं ताकि आप अगर इंटरेस्टेड है और अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहां पे पूरी डिटेल संक्षिप्त में समराइज वे में मिल जाए। तो देखिए एमएसटीसी लिमिटेड जो कि एक government mini Ratna category 1 PSU government of India ministry of steel के अंडर में आता है। यहाँ पे जो job opportunity आई है उसके हाईलाइट्स पहले आपको बता देता हूँ कि ये metal scrap trade corporation limited 2023 के लिए job opportunity एक फुल टाइम Permanent जॉब आपके लिए लेके आया है जिसमें फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया एलिजिबल है, विदाउट GATE आपका यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाला है। इसके अलग से सीबीटी एग्जाम है, ग्रुप डिस्कशन है, इंटरव्यू है। सीटीसी जो आपको प्रोवाइड किया जा रहा है वो है 14 लाख पर एनम, जो कि बहुत ही सही है। बी बीटेक एनी ब्रांच यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये इस एडवर्टाइजमेंट में कॉमर्स और लॉ स्टूडेंट्स के लिए भी job opportunity है। अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है तो वो भी इसको डिटेल में देख सकता है। तो चलिए अंदर जाते हैं और सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे assistant manager system Java program के लिए 3 पोस्ट दिखाया गया है जिसमें मिनिमम 2 इयर्स का एक्सपीरियंस है। ये वो नहीं है जिसके बारे में मैं बता रहा था, लेकिन कोई 2 इयर्स का एक्सपीरियंस है तो वो स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकता है जिसको रिलेवेंट इस फील्ड में एक्सपीरियंस की नीड है। यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर सिस्टम नेटवर्किंग के लिए भी एक पोस्ट दिया गया है जिसमें मिनिमम 2 इयर्स का क्वालिफिकेशन आपको चाहिए और ये आपका रिलेवेंट फील्ड का एक्सपीरियंस चाहिए। यहाँ पे कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, चाहे वो अप्लाई करे इसके लिए प्रोग्रामर के लिए या फिर नेटवर्किंग के लिए तो B BTech in electronics, IT, computer science और MCA from recognised university के स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और assistant manager system dot net के लिए भी दो पोस्ट आई हुई है, जिसमें मिनिमम टू इयर्स का एक्सपीरियंस और रिलेवेंट फील्ड ऑफ एक्सपीरियंस भी यहाँ पे दिया जाएगा। सीटीसी जो है वो 15.16 लाख पर एनम एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट्स को मिलेगा। ये असिस्टेंट मैनेजर का जॉब है। इसके अलावा एक और जॉब है जो कि मैनेजमेंट ट्रेनिंग का है, जिसमें पंद्रह पोस्ट ऑपरेशंस के लिए आया हुआ है। यहाँ पे पे स्केल 14.32 लैक्स पर एनम का है। ये आपका सीटीसी है। और इसके अलावा आपको जो डिग्री की ज़रूरत है, यहाँ पे डिग्री या फिर post graduate degree, humanities, science, commerce या इंजीनियरिंग, ये देखिए इंजीनियरिंग लिखा हुआ है, law, information technology, business administration, इनमें से कोई भी होना चाहिए। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए, एकदम मिनिमम क्राइटेरिया है, कुछ भी खास नहीं मांगा। यहाँ पे management trainee P and A का दो पोस्ट आया हुआ है, जिसमें आपके इंजीनियरिंग की डिग्री अगर आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ह्यूमैनिटीज, साइंस, कॉमर्स के स्टूडेंट्स भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जिनका सिक्सटी परसेंट मार्क्स है अपने ग्रेजुएशन में। उसके अलावा अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स किसके लिए अप्लाई करें, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि 15 पोस्ट जो ऑपरेशंस के लिए आया हुआ है उसमें आप अप्लाई कीजिए, क्योंकि इसके आगे ये भी लिखा गया है कि आप किसी एक पोस्ट के लिए भी एक के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर एक पोस्ट के लिए सजेस्ट करना है तो मैं इसके लिए सजेस्ट करूंगा, क्योंकि यहाँ पे आपको प्रेफरेंस दिया गया है जिनके पास post graduate degree, diploma in H R, I R और पी एम है, इसलिए ठीक है। यहाँ पे लॉ के स्टूडेंट्स के लिए भी एक पोस्ट है और एम टी हिंदी के लिए भी एक पोस्ट है, जिसमें मास्टर डिग्री की ज़रूरत है। यहाँ पे डिग्री की ज़रूरत है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स इन लॉ की अगर लॉ स्टूडेंट है तो, और एफ एंड ए के लिए associate member in of the institute of C A C W F of India, ये आपको बताया गया है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपका पे स्केल ई वन ग्रेड का है, जिसमें fifty thousand three percent increment के साथ वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक ये जाएगा। लेकिन सीटीसी बता दूँ सारे पक्ष मिला के तो यहाँ पे fourteen point three two lakhs per annum का सीटीसी आपको दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे सारा डिटेल्स और भी दिया गया है, रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशन क्या है, मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बताऊं तो यहाँ पे freshers who are awaiting for the result, उनको अप्लाई नहीं करने बोला गया, आप अप्लाई ना करें कृपया। लेकिन जो कैंडिडेट्स अपनी बी बीटेक की डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं वो स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रिमुनरेशन की बात करें तो मैंने आपको बताया कि बेसिक पे के अलावा आपको मिलेगा डियरनेस अलाउंस, एच आर ए और सारे पर्क्स जो कि नेसेसरीली मिलते हैं किसी भी पीएसयू में, वो सारे कुछ आपको दिए जाएंगे। यहाँ पे करियर पाथ के बारे में दिखाया गया है कि अगर आप मैनेजमेंट ट्रेनिंग का जो एक साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं तो आपको परमानेंट जॉब मिलेगा, ई वन स्केल का असिस्टेंट मैनेजर की पोस्टिंग आपको दी जाएगी। ठीक है, यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बोला जा रहा है, उसके अलावा ग्रुप डिस्कशन और इंटरव्यू भी बोला जा रहा है। तो आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए सिलेबस आगे दिया गया है, उसको हम लोग देख लेंगे और तीनों क्राइटेरिया को फुलफिल करने के बाद ही आपका रिक्रूटमेंट होगा। यहाँ पे दिखा गया है submission of more than one application by the candidate against this advertisement is not considered, मतलब एक पोस्ट के लिए ही आप अप्लाई कर सकते हैं, जो मैं आपको बता रहा था।
आपको अप्लाई ऑनलाइन मोड से करना है। ये आपका वेबसाइट है M S T C India dot co dot in और फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपकी फ़ीस रहेगी अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या फिर ओबीसी से हैं, और बाकी S C S T P W के लिए फ़ीस के एग्जेम्प्ट किया गया है। यहाँ पे बता दूं कि last date of application eleventh June twenty twenty three तक है और इम्पॉर्टेंट ये है कि अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो twenty seventh May twenty twenty three से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। आज थर्टी है, आज मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। इसके अलावा tentative date of written test जो है वो आ, अभी नहीं बताया गया, आपको ईमेल या एसएमएस के थ्रू वो बता दिया जाएगा अगर आप अप्लाई करते हैं तो। यहाँ पे examination centre all over India में सभी बड़े सिटी को रखा गया है, तो आपको यहाँ पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है और आप आराम से अप्लाई करके अपने नज़दीकी सिटी में जाके एग्ज़ाम दे सकते हैं। ठीक है, ऑनलाइन एग्ज़ाम सीबीटी, क्योंकि यहाँ पे देखिए टेस्ट का स्ट्रक्चर बताया गया, पार्ट ए पार्ट बी है। पार्ट ए में इंग्लिश लैंग्वेज के पंद्रह क्वेश्चन जो कि पंद्रह मार्क्स के होंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के बीस क्वेश्चन जो कि बीस मार्क्स के होंगे, रीजनिंग एबिलिटी के बीस जो कि बीस मार्क्स, जनरल नॉलेज के पंद्रह क्वेश्चन जो कि पंद्रह मार्क्स के होंगे। सिक्सटी मिनट्स का आपको टेस्ट देना है पार्ट ए, और पार्ट बी भी सिक्सटी मिनट्स का है जो आपके प्रोफेशनल नॉलेज के बारे में फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स का पूछा जाएगा। टोटल वन ट्वेंटी मिनट्स के पेपर होगा जिसमें वन ट्वेंटी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वन ट्वेंटी मार्क्स का, बड़ा इजी है। और वन अपन फोर्थ जो है वो आपका नेगेटिव मार्किंग दिया जाएगा, लिया जाएगा रॉन्ग आंसर पे। यहाँ पे एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन आपको करना है, फिर फीस पेमेंट करना है, फिर डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड करना है, तब जाके माना जाएगा कि आपने अप्लाई कर दिया है कंप्लीट तरीके से। ठीक है, तो ये डिटेल और भी काफ़ी सारी है क्योंकि कौन से आपको अपलोड करने अपने डॉक्यूमेंट्स, वो सारा डिटेल यहाँ पे दिया गया। आप इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा ताकि आपको यहाँ पे कोई भी डाउट ना हो, और अगर डाउट ना हो तभी आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कि अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको तैयारी कहाँ से करनी चाहिए। तो ये एक डिटेल है जिसमें ये बताया गया है कि unacademy में अभी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों कोर्सेज चल रहे हैं। ये हमारे लास्ट ईयर के टॉप रैंकर्स हैं और आप इन टॉप रैंकर्स को देख के ज़रूर से मोटिवेट होते होंगे। मैं भी मोटिवेट होता हूँ, इसलिए सबसे पहला पेज यही है। उसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हैं unacademy के ऑनलाइन कोर्सेज में तो अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ और फ्री Extension चल रहा है, जिसमें आप GATE ESE और पीएसयू की तैयारी कर सकते हैं twenty twenty four twenty twenty five के लिए। ट्वेंटी सिक्स मई से नया बैच स्टार्ट हुआ है, जिसके लिए आप इस कोड को यूज़ करके सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ये सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगे। यहाँ पे मैं बता दूं कि 18 मंथ और 9 मंथ के लिए प्लस कोर्स को और 18 मंथ और 9 मंथ के लिए अगर आप आइकॉनिक कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो आपको 18 मंथ में 3 मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन और 9 मंथ में 2 मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन भी मिलेगा। तो ये एक एडिशनल बेनिफिट है 20% डिस्काउंट ऑफर के साथ साथ। और G A double one double one code जरूर से यूज़ करना, और ये कॉलिंग नंबर है जिसमें कॉल करके आप डिटेल ले सकते हैं। अगर आप आइकॉनिक ब्रांच लेते हैं, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको होम डिलीवर्ड किया जाएगा ये सारे प्रिंटेड नोट्स और बुक्स, तो 15 डेज के अंदर आप तक पहुंचा दिया जाएगा। ये इलेक्ट्रिकली, Electrical ब्रांच के लिए सारे नोट्स एंड बुक्स जो है 15 डेज के अंदर आप तक पहुँच जाएगा। All Star बैच में Batch E स्टार्ट हुआ है जिसमें सुजय सर की क्लास चल रही है 11:30 एम डिजिटल लॉजिक का, और उसी में Batch D भी चल रहा है जिसमें सुजय सर की क्लास चल रही है 11:30 एम डिजिटल लॉजिक का। मैं यहाँ पे बता दूं कि आपका electronics ब्रांच से है तो आपके लिए G A double one double one code के साथ आप जरूर ज्वाइन जरूर करना। Electrical के स्टूडेंट भी अगर आप फाइनेंशियली चैलेंज्ड है तो आप ई एम आई ऑप्शन के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप ऑफलाइन के बारे में सोच रहे हैं तो 26 से 31 मई तक इस ऑफलाइन में डिस्काउंट चल रहा है, जो हमारा दिल्ली का ऑफलाइन सेंटर है जो कि रामनाथ हाउस अरबिंदो मार्ग मेहरौली में है, जिसमें आप इस कॉलिंग नंबर पे कॉल करके इसके बारे में डिटेल ले सकते हैं। ओके, सो आई होप कि आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आप ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा MSTC में। All the best from my side and thank you and, uh, bye bye for now.